Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस Video me बात करने वाले हैं साइंस के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक aavrt sarni. तत्वों के aavrt sarni से रिलेटेड डेफिनेटली क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो आप इस टॉपिक को अच्छे तरीके से क्लियर कर लीजिए। और यहाँ पे मैं कुछ इंपॉर्टेंट MCQ लेकर आया हूँ जो कि आपको ज़रूर देखना चाहिए, इनको सॉल्व करना चाहिए। तो इस Video के साथ एंड तक बने रहिए, काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो चलिए इस Video को हम शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि काफ़ी लोग डिमांड कर रहे थे कि कोर्स की प्राइस को कम करिए, तो तीन सौ निन्यानवे से कोर्स की प्राइस दो सौ निन्यानवे हो चुकी है। और अगर आप अभी तक ज्वाइन नहीं हुए हैं, जुड़ना चाहते हैं, तो हमारे इस डिवीजन्स कोर्स में बहुत ही अच्छी मटेरियल आपको प्रोवाइड कराई गई है। दो सौ साठ से ज़्यादा topic notes, hand writing notes आपको दिया गया, आप अच्छे तरीके से रिविजन्स कर सकते हैं। ज्वाइन करना चाहते हैं तो आज ही इस Video के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारी एप्लीकेशंस की लिंक दी गई, एप्लीकेशंस को डाउनलोड करिए, स्टोर सेक्शन में जाइए, वहाँ पे आपको ये कोर्स मिल जाएगा, फुल कोर्स एसआई का, जहाँ पे आपको दो सौ निन्यानवे पे करके आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। वन ईयर की वैलिडिटी मिलेगी, जिसमें प्री और मेंस दोनों के लिए काफ़ी ये हेल्पफुल रहने वाला है। फर्स्ट क्वेश्चन बनता है कि एस ब्लॉक का पहला तत्व कौन सा है। देखिए, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे इस चैनल पे ऑलरेडी दो वीडियो अपलोडेड है aavrt sarni से रिलेटेड, preodic table से रिलेटेड। अगर आपने उस Video को नहीं देखा है तो देख, देख सकते हैं और काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। बेसिकली आज के इस Video me maine आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराने वाला हूं, लेकिन उस पहले वाले जो दो Video मैंने बनाया है उसमें बहुत अच्छे तरीके से preodic table को समझाया भी है, तो आप जा करके उस Video को चेकआउट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की, इस ब्लॉक का पहला तत्व कौन सा होता है। तो देखिए, मैं कोशिश करूंगा कि आपको स्क्रीन पे एक preodic table दिखा दूं और वहां पे छोटे से पॉइंट में आपको समझा देता हूं। एस ब्लॉक पूरे aavrt sarni को चार ब्लॉक्स में बांटा गया, एस पी टी एफ। और सबसे जो पहला तत्व होता है, ये एस ब्लॉक का जो पहला तत्व होता है वो हाइड्रोजन होता है, यानी राइट आंसर यहाँ पे हमारा ऑप्शन ए बनेगा। बस यहाँ पे आपको बस क्वेश्चंस को देखना है और अच्छे तरीके से क्वेश्चंस को याद रखना है, क्योंकि एग्जाम्स में डेफिनेटली यही सब क्वेश्चंस देखने को मिलेगा। अगर आपको समझ में आ जाएगा, सारे क्वेश्चंस याद हो जाएंगे, तो आप आसानी से वहाँ पे कर सकते हैं। आधुनिक aavrt sarni में कितने आवर्त और कितने समूह या फिर वर्ग होते हैं? तो देखिए, आवर्त हम किसे कहते हैं? जो preodic table में हॉरिजॉन्टल लाइन जो देखते हैं आप इसको, जिसको हम लोग हिंदी में क्षैतिज रेखा कहते हैं, क्षैतिज जो रेखा है इसको आवर्त कहा जाता है। और जो वर्टिकल लाइन है, यानी कि जो इस तरह से स्तंभ कह सकते हैं, इसे हम लोग वर्ग कहते हैं या फिर समूह कहते हैं। जो आवर्त होता है इसकी संख्या टोटल सात है, और जो इस, इस तरह के वर्टिकल लाइन लंबवत जो लाइन खींची जाती है उसकी संख्या टोटल अठारह है। तो यानी सात और अठारह यहाँ पे राइट आंसर बनेगा, आवर्त और समूह। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि aavrt sarni में बाएं से दाएं धात्विक गुण में क्या होगा, धात्विक के गुण क्या होंगे। तो अगर हम मानते हैं कि ये हमारा preodic table है, तो आपको एक चीज़ बता दूं कि जो धातु होते हैं, धातु को हम लोग बाएं की तरफ रखें और अधातु को दाएं तरफ रखा गया। अब क्वेश्चंस में कह रहा है कि बाएं से दाएं की तरफ जाना है, यानी लेफ्ट से लेकर के हम राइट तरफ जाते हैं तो हम लोग अधातु की तरफ बढ़ रहे हैं, यानी कि धात्विक जो गुण होगा वो घटेगा, यानी कि राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे।
और मैं आपको बता दूं कि ऐसा क्यों होता है, तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपको ये बस ध्यान रखना है कि आयनन ऊर्जा वृद्धि होती है। आयनन ऊर्जा वृद्धि होगा तो जो धात्विक गुण होगा उसमें हम लोग कमी कहेंगे। अब एक छोटा सा पॉइंट और याद रखिएगा, ये तो बात हुई कि aavrt sarni में अगर हम बाएं से दाएं जाते हैं तो वहाँ पे क्या होगा, घटेगा। लेकिन अगर यही सेम क्वेश्चन रहता कि अगर वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर जाते हैं तब क्या होगा, तब वहाँ पे हम लोग धात्विक गुण को बढ़ाएंगे। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, दोनों क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले तत्वों के aavrt sarni में वर्गीकृत किया? तत्वों के सबसे पहले aavrt sarni को वर्गीकृत किया था मेंडलीफ ने, मेंडलीफ ने, ऑप्शन ए। आधुनिक aavrt sarni धातुओं में उपधातु और अधातु किस ब्लॉक में पाए जाते हैं? आधुनिक aavrt sarni को किसने तैयार किया था? ये याद रखिएगा, मोस्ले ने तैयार किया था। सिर्फ और सिर्फ अगर आपसे पूछ ले कि aavrt sarni को किसने तैयार किया तो मेंडलीफ, लेकिन अगर आधुनिक aavrt sarni पूछे तो वहाँ पे हम लोग मोस्ले को टिक करेंगे, ठीक है। अब प्रश्न में पूछा गया कि धातुओं में उपधातु और अधातु को किस ब्लॉक में रखा गया, तो ये ध्यान रखेंगे डी ब्लॉक में रखा गया, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आवर्त चार में तत्वों की संख्या क्या है? आवर्त चार में, तो बस सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कि आवर्त किसे कहते हैं, वर्ग किसे कहते हैं। मैंने आपको बता दिया कि आवर्त क्या होता है, वर्ग क्या होता है। आवर्त हम लोग हॉरिजॉन्टल लाइन को कहते हैं और वर्ग हम लोग वर्टिकल लाइन को कहते हैं। तो आवर्त की बात कर रही है तो आवर्त अगर हम preodic table आपके सामने, आप piriodic table को ध्यान से समझिए। अगर हम आवर्त चार की बात करते हैं तो पहला आवर्त देखिए ये हो गया, दूसरा आवर्त, तीसरा आवर्त और चौथा आवर्त। पहले आवर्त में सिर्फ हाइड्रोजन है और यहाँ पे हीलियम है, राइट, दो ही हो। और अगर हम दूसरे आवर्त की बात करें तो दूसरे आवर्त में यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, लिथियम दिखेगा, लिथियम दिखेगा और इस तरह से आगे बढ़ सकते हैं। तो आप इसको कैसे काउंट करते हैं, तो पहले आवर्त में दो तत्व होते हैं, दूसरे आवर्त में हमारा आठ होता है, तीसरे आवर्त में भी आठ होता है, चौथे आवर्त में अट्ठारह होता है और पांचवें जो आवर्त होता है इसमें हम लोग ध्यान रखेंगे, इसमें आपका भी, इसमें भी अट्ठारह होता है, ठीक है। ये आपको बस क्रम याद रखना है कि पहले आप काउंट करके भी देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, काउंट कर लीजिए, उसमें आपको मिल जाएगा। पहले आवर्त में दो तत्व है, दूसरे में आठ, तीसरे में भी आठ और चौथे में अट्ठारह और पाँचवें भी अट्ठारह। ये आपको याद रखना है। पाँच मोस्टली पूछे जाते हैं, पाँच आप याद रखिए, राइट। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन क्या बनेगा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, aavrt sarni में एक ही समूह में एक ही समूह के तत्वों की समान विशेषता क्या होती है? aavrt sarni में एक ही समूह के तत्वों की समान विशेषता क्या होती है? यहाँ पे हमारा सही आंसर बनेगा कि बाहरी सेल में इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो बाहरी सेल में इलेक्ट्रॉन समान होते हैं। यहाँ पे राइट आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, जब हम aavrt sarni में समूह या फिर वर्ग में, समूह का है या फिर वर्ग है, दोनों का मतलब एक ही है, लेकिन आवर्त अलग होता है, ठीक है। तो हम aavrt sarni में समूह या फिर वर्ग में नीचे की ओर जाते हैं तो क्या होता है, नीचे की ओर जाते हैं तो पूछा जा रहा है कि क्या होगा, तो इसमें होता है आपका कि कोषों की जो संख्या होती है वो बढ़ जाती है, कोषों की संख्या बढ़ जाती है। यहाँ पे सी आंसर टिक करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी एक क्षार धातु है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझेगा। अगर हम पूरे preodic table को ध्यान से कर देखें तो इसमें बांटा गया है, पहला वर्ग हो गया, दूसरा वर्ग होता है, तीसरा वर्ग, इस तरह से टोटल 18 वर्गों में बांटा गया। तो जो क्षार धातु होता है, जो पहला आप यहाँ पे देख रहे हैं, फर्स्ट जो रो देखेंगे, सॉरी फर्स्ट कॉलम देखेंगे, उसमें आप देखेंगे हाइड्रोजन है, लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है, रूबिडियम है, सीजियम मिलता है और फ्रांसियम मिलता है। यानी कि ये जो सभी तत्व हैं, ये सभी जो तत्व हैं उसको क्षार धातु कहा जाता है। इसको इंग्लिश में हम एल्कली मेटल, एल्कली मेटल कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है कि सोडियम इसी में, पोटेशियम भी और लिथियम भी, यानी राइट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे उपरोक्त सभी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे कि aavrt sarni का पहला जो वर्ग होता है वो क्षार धातु होता है, ठीक है। पहला जो वर्ग होता है वो क्षार धातु होता है, जबकि जो दूसरा अगर आपसे पूछे कि जो दूसरा वर्ग होता है वो क्या होता है, तो ये क्षारीय मृदा धातु होता है, क्षारीय मृदा धातु होता है। आगे इसके बारे में आपको बताऊंगा। नेक्स्ट वन, उत्कृष्ट गैसों की इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है। उत्कृष्ट गैस किसे कहते हैं? अगर हम preodic table में लास्ट वाले चीज़ को देखें, लास्ट वाले जो वर्ग होता है जिसको हम लोग 18 कहते हैं, वर्ग 18, तो इसमें जितने भी तत्व हैं वो सभी इनर्ट गैस होते हैं। इनके बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होती है वो पूरा तरह से पूर्ण होता है, यानी जो पहले कोश में 2 होना चाहिए तो 2 बिल्कुल होता है, दूसरे में 8 होना चाहिए तो 8 होता है, यानी कोई भी इसमें खाली इलेक्ट्रॉन नहीं बचता है। तो शून्य इलेक्ट्रॉन यानी कि जो इनकी संयोजकता होती है जिसको वैलेंसी कहते हैं, वैलेंसी इलेक्ट्रॉन, वो बिल्कुल पूरा भरा होता है, कोई भी एक्स्ट्रा नहीं होता है, इसलिए इनको हम कहते हैं लगभग शून्य होता है, यानी ऑप्शन ए को टिक करेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। और फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को हमारा ये वीडियो डेफिनेटली पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और आज के इस वीडियो का लाइक का मैं टारगेट रखता हूँ 700 लाइक्स, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगी इस वीडियो को बनाने में। तो बस थोड़ा सा आप लोग प्यार दीजिए और इस वीडियो का लाइक का टारगेट 700 ज़रूर कंप्लीट करें, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट करिए, क्योंकि यहाँ पे आपको इस तरह से मज़ेदार कंटेंट मिलती रहती है। तत्वों का पहले वर्गीकरण किसने किया था? तो मैंने आपको ऊपर बताया था कि तत्वों का जो वर्गीकरण सबसे पहले किया गया वो डेबेराइन ने किया था। डेबेनर कह सकते हैं, डेबे, डेबेराइन कहीं नहीं देता, तो डेबेनर ने सबसे पहले किया था। लेकिन aavrt sarni को सबसे पहले मेंडलीफ ने तैयार किया, लेकिन आधुनिक aavrt sarni को मोस्ले टिक करेंगे। तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पे राइट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन डी, तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण डेबेनर ने किया था। अगला पॉइंट्स, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित त्रिक का नियम। त्रिक का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो त्रिक का नियम अक्सर क्वेश्चन पूछा था। त्रिक का नियम भी आपका डोबेरेनर का ही है, डोबेरेनर का त्रिक नियम, ये आपको याद रखना है। और न्यूलैंड का अष्टक नियम होता है, जैसे यहाँ पे क्वेश्चन देख सकते हैं, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित अष्टक नियम किसने दिया? अष्टक नियम न्यूलैंड्स का अष्टक नियम, यहाँ पे सी को टिक करेंगे। तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्त फलन होते हैं, यह नियम किसने दिया था? मैंने आपको अच्छे तरीके से बताया है कि त्रिक नियम क्या होता है, अष्टक नियम क्या होता है। आप हमारे उस वीडियो को देख लीजिए, मैंने जो आपको पहले रिकमेंड किया था। हो सके तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देने की कोशिश करूँगा, या फिर आप हमारे वीडियो को सर्च भी कर सकते हैं, periodic table online study zone, ठीक है।
तो तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण गुण उनके परमाणु भारों के, ध्यान रखिएगा परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। ये जो तैयार किया गया था परमाणु भारों के अकॉर्डिंग वो मेंडलीफ ने तैयार किया था, लेकिन बाद में जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें परमाणु क्रमांक पर तैयार किया मोस्ले ने, तो ये ध्यान रखिएगा। फिलहाल यहाँ पे राइट आंसर आपका ऑप्शन ए बनेगा क्योंकि इसमें परमाणु भार से क्वेश्चंस पूछे गए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन कि आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को व्यवस्थित किया गया। आधुनिक आवर्त सारणी में तो ऊपर आपने देखा कि जो मेंडलीफ ने तैयार किया था वो परमाणु भार के अकॉर्डिंग तैयार किया था, लेकिन आधुनिक आवर्त सारणी में मोस्ले ने इसको बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक के आधार पर तैयार किया, यानी राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। ठीक है, डी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न देखिए, अक्रिय तत्वों को किस समूह के सदस्य हैं? अक्रिय तत्व जिसको हम लोग निष्क्रिय गैस, इनर्ट गैस के नाम से जानते हैं, ये preodic table के लास्ट वाले वर्ग में आते हैं, यानी कि अठारहवें वर्ग में आता है। तो राइट आंसर क्या होगा, जिसको शून्य समूह के नाम से भी जाना जाता है, अठारहवें समूह को शून्य समूह के नाम से भी जानते हैं। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला पॉइंट्स, क्षार धातुओं को आवर्त सारणी के किस समूह में रखा गया? क्षार धातुओं को समूह आवर्त सारणी के किस समूह में रखा गया? तो मैंने आपको क्या बताया था कि जो क्षार धातु होते हैं वो हमारे preodic table का जो पहला वर्ग है, पहला जो जिसको हम लोग कॉलम कह सकते हैं, उसी में रखा गया। तो ये क्या बनता है, राइट आंसर बनेगा ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है, इसको याद रखिएगा, फर्स्ट का ए होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, किस समूह के तत्वों को सिक्का धातु कहा जाता है? सिक्का धातु या फिर मिश्र धातु के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन बी, फर्स्ट का बी आएगा, फर्स्ट का बी या फिर हम समूह ग्यारह कह सकते हैं, समूह ग्यारह। और इसके अंतर्गत क्या क्या तत्व आते हैं, तो इसमें हम लोग कॉपर रख सकते हैं, इस तरह से ध्यान रखिएगा। तो समूह ग्यारह के जो तत्व होते हैं इसको सिक्का धातु या फिर मिश्र धातु कहते हैं, या फिर इसको हम लोग फर्स्ट के बी के नाम से जानते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, सबसे हल्की धातु कौन सी है? सबसे हल्की धातु कौन सी है? सबसे हल्की धातु लिथियम को टिक करेंगे, ऑप्शन डी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि सबसे हल्की धातु तत्व कौन सा है, तो वहाँ पे हम लोग हाइड्रोजन को टिक करेंगे। कौन सा तत्व सबसे अधिक ऋणात्मक होता है? सबसे अधिक ऋणात्मक कौन सा होता है? Fluorine, option B fluorine. अगला पॉइंट, पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु कौन सा है? ध्यान रखेंगे प्रश्न में धातु पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे राइट आंसर किसे टिक करेंगे, ऑप्शन बी को। अगर आपने ऑप्शन ए को टिक किया तो आपने गलती की है, क्योंकि अगर क्वेश्चंस में पूछा जाता है कि पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु तत्व कौन सा है, तब वहाँ पे हम ऑक्सीजन को टिक करते हैं। फिलहाल यहाँ पे राइट आंसर आपका बनेगा ऑप्शन बी एल्युमिनियम। संक्रमण तत्व की विशेषता है, संक्रमण तत्व किसे कहते हैं? डायरेक्ट आपसे पूछा जाएगा कि किस ब्लॉक के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है, तो डी ब्लॉक के तत्वों को, डी ऑर्बिटल, ऑप्शन ए। प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य कौन होता है? प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य, क्वेश्चंस का मतलब समझ रहे हैं क्या कह रहे हैं? प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य, यानी अगर हम पहला आवर्त को उठाते हैं कुछ इस तरह से, पहला आवर्त अगर ये उठाते हैं तो इसका अंतिम क्या बनेगा, ये बनेगा। यानी अगर हम फर्स्ट वाले आवर्त को उठाते हैं तो पहले क्या है, पहले यहाँ पे आप हाइड्रोजन होगा और दूसरे पे आपका हीलियम होगा। तो हीलियम क्या है, एक प्रकार का अक्रिय गैस है, यानी कि हमने अब देखा था अगर यहाँ पे भी दूसरे उठाते तो दूसरे पर भी आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आपका कह सकते हैं नियॉन होगा, ठीक है, नियॉन, जो कि नियॉन भी एक प्रकार का अक्रिय गैस है। ये सभी आपका लास्ट में जो होगा शून्य समूह या फिर समूह अट्ठारह के तत्व कहते हैं, इनर्ट गैस, ये सभी आपका निष्क्रिय गैस के अंतर्गत आएगा, यानी राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, ऑप्शन सी। ठीक, अगर उसी तरह से क्वेश्चंस पूछा जाता है जैसे कि प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य, जिस तरह से यहाँ पे अंतिम सदस्य पूछा गया था, तो प्रथम सदस्य पूछा जाता तो क्या होगा, प्रथम सदस्य क्षार धातु होता है, मैंने आपको बताया था ना, तो एक क्षार धातु होता है, यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए को टिक करेंगे। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट वन की निम्न में से किस तत्व में न्यूट्रॉन की संख्या जीरो होता है। न्यूट्रॉन की संख्या कैसे निकालते हैं? अगर हम द्रव्यमान संख्या में से प्रोटॉन की संख्या, सॉरी द्रव्यमान संख्या में से अगर हम परमाणु संख्या को घटा दें तो वहाँ पे हमें आ, मिल जाएगा न्यूट्रॉन की संख्या। तो अगर हम हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन का परमाणु संख्या कितना होता है, एक होता है, और इसका द्रव्यमान भी लगभग एक ही के बराबर होता है। तो अगर मैं दोनों में से घटा दूँ तो जीरो ही आएगा। तो राइट आंसर क्या बनेगा, option C hydrogen. Next question, aavrt sarni में गैसों की कुल संख्या कितनी है? aavrt sarni में गैसों की कुल संख्या कितनी है? तो टोटल ग्यारह गैस है, यानी ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, विद्युत ऋणात्मकता की प्रवृत्ति के अनुसार अधातुएं aavrt sarni में किस ओर रखी गई है? स्टार्टिंग में ही बताया था, थर्ड क्वेश्चन में आपको बताया गया था कि हम लोगों ने धातु को कहाँ पे रखा है और अधातु को कहाँ पे रखा है, तभी तो बताया था कि धात्विक गुण अधात्विक गुण बढ़ता घटता है। तो देखिए अधातु जो है, अधातुएं हम लोगों ने रखा है इसको दाईं ओर, ठीक है, दाईं ओर रखा गया, यानी कि दाहिनी ओर ऊपर में रखा गया। preodic table भी आप देख करके समझ सकते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन ए, दाहिनी ओर ऊपर में रखा गया। aavrt sarni की किसी आवर्त में बाएं से दाएं बढ़ने पर विद्युत ऋणात्मकता क्या होती है? बाएं से दाएं बढ़ने पर, बाएं से अगर हम दाएं बढ़ते हैं तो विद्युत ऋणात्मकता क्या होता है? विद्युत ऋणात्मकता बढ़ता है, ठीक है, विद्युत ऋणात्मकता बढ़ता है, ऑप्शन बी होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट वन की मेंडलीफ के aavrt sarni में कौन से तत्वों को क्षार धातु एवं हैलोजन दोनों ग्रुप में रखा गया था? हैलोजन किसे कहते हैं? ग्रुप सत्रह के जो तत्व होते हैं उनको कहा जाता है हैलोजन तत्व, ठीक है। और मेंडलीफ ने यही गलती की थी, यहाँ पे इसका हाइड्रोजन का स्थान निश्चित नहीं था, इस वजह से इसको मान्यता नहीं मिली और बाद में मोस्ले ने अपना आधुनिक aavrt sarni को तैयार किया था। तो क्षार धातु एवं हैलोजन को, हाइड्रोजन सॉरी हैलोजन दोनों में रखा गया था, कौन? हाइड्रोजन को। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर, बाएं से दाएं, ध्यान रखेंगे, बाएं से अगर हम दाएं बढ़ते हैं तो परमाणु के आकार में क्या होगा? परमाणु के आकार घटता है, ठीक है, परमाणु का आकार घटता है, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, परमाणु का आकार घटता है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि किसी वर्ग में, यहाँ पे तो आवर्त है, आवर्त की बात मतलब कि ये इस तरह की बात की जा रही है इधर की तरफ, लेकिन अगर वर्ग में कहा जाता इस तरह से वर्टिकल लाइन में कहा जाता है कि अगर ऊपर से नीचे की ओर अगर हम जाते हैं तो परमाणु के आकार में क्या होगा, तो परमाणु का आकार वहाँ पे बढ़ता है, राइट, ये ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट वन, लेंथेनाइड्स तत्वों के परमाणु संख्या का विस्तार क्या है। आपने पढ़ा होगा लेंथेनाइड एक्टिनाइड श्रेणी के जो तत्व होते हैं, जैसे जो लेंथेनाइड होते हैं वो अंठावन से लेकर के इकहत्तर तक के तत्वों को लेंथेनाइड कहा जाता है और नब्बे से लेकर के एक सौ तीन तक के तत्वों को एक्टिनाइड कहा जाता है। कभी-कभी आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो लेंथेनाइड और एक्टिनाइड जो तत्व हैं इनको किस ब्लॉक में रखा गया है, तो ये ध्यान रखिएगा ये एफ ब्लॉक के तत्व आते हैं, ठीक है, एफ ब्लॉक के अंतर्गत रखा गया। चलिए नेक्स्ट वन, एक्टिनाइड्स और लेंथेनाइड्स तत्वों को आवर्त सारणी में कहाँ पर रखा गया। अगर आप preodic table को ध्यान से देखेंगे तो इनका दोनों का अलग एक ग्रुप ही बनाया गया। लास्ट में आप देखेंगे दो अलग-अलग ग्रुप रहते हैं, तो एक होता है आपका लेंथेनाइड का और एक होता है आपका एक्टिनाइड का। तो यहाँ पे कह सकते हैं aavrt sarni के नीचे अलग-अलग दो क्षैतिज कतारों में रखा गया एक्टिनाइड और लेंथेनाइड को, राइट। अगला पॉइंट्स, समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु के आकार में क्या होता है। मैंने अभी जस्ट बताया कि अगर परमाणु के आकार की बात की जाती है तो ऊपर से अगर हम नीचे जाएंगे तो बढ़ेगा, लेकिन अगर हम बाएं से दाएं की तरफ जाएंगे तो घटेगा। तो प्रश्न में क्या है, ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु के आकार में क्या परिवर्तन होता है, तो परमाणु का साइज बढ़ता है, ऑप्शन ए साइज बढ़ता है। aavrt sarni में किसी वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर तत्वों का धात्विक गुण क्या हो। स्टार्टिंग में ही हम लोगों ने डिस्कस किया था कि अगर हमने यहाँ पे क्या है, इधर हमारा धातु होता है, इधर अधातु होता है। अगर हम बाएं से दाएं की तरफ बढ़ेंगे तो अधात्विक गुण बढ़ता है, लेकिन धात्विक गुण क्या हुआ, धात्विक गुण कम, क्योंकि इधर से हम लोग इसके तरफ जा रहे हैं तो डेफिनेटली ये कम हो रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम ऊपर से नीचे की ओर जा रहे हैं तो यहाँ पे क्या हुआ कि धात्विक गुण बढ़ता है, धात्विक गुण बढ़ता है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट वन, आधुनिक aavrt sarni के वर्ग, आ, वर्ग ग्यारह के तत्व क्या कहलाते हैं। वर्ग ग्यारह के तत्व, सॉरी ग्यारह नहीं, यहाँ पे सेकंड की बात की जा रही है, सेकंड की बात की जा रही है, ठीक है, सेकंड। जैसे फर्स्ट जो आपका है preodic table में फर्स्ट ये हो गया, सेकंड ये हो गया, तो सेकंड वाले की बात की जा रही है। सेकंड को क्या कहते हैं, सेकंड को हम लोग क्षारीय मृदा धातु के नाम से जानते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह मैंने आपको बताया था फर्स्ट वाला जिसको क्षार धातु कहा जाता है, क्षारीय धातु, उसी तरह से क्षारीय मृदा धातु के नाम से इसको जानते हैं सेकंड वाले को। और पिछली बार भी एग्जाम्स में यही क्वेश्चन पूछा गया था क्षारीय मृदा धातु से, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। एम कोश में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या क्या होती है, ये कैसे निकाला जाता है, तो ये आपको याद रखना है कि के एल एम एन कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे कि के एल एम एन में से कोई भी एक पूछा जा सकता है कि इसमें इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होगी। तो इसको निकालने के लिए टू एन स्क्वायर आप याद रखिए, बस टू एन स्क्वायर याद रखिए। जो भी आपसे पूछे, अगर आपसे पूछ ले कि एन में बताइए, एम में बताइए, तो पहले मैं आपको एम में बताता हूँ। एम में पूछा है तो वन टू थ्री, तीन नंबर पर आ रहा है, तो दो के पा दो गुने तीन का, अगर तीन के स्क्वायर रखते तो कितना होगा, नौ, नौ दूनी के अट्ठारह, यानी राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी होगा। अगर उसी तरह से पूछा था कि एन कोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी, तो ये चौथे नंबर पे आ रहा है, तो एन के जगह पे चार रखेंगे तो चार चौका सोलह, सोलह दूना का बत्तीस, यानी कि यहाँ पे बत्तीस हो जाएगा। इस तरह से आपको निकालना है। रटना चाहो तो रट सकते हो कि दो होता है इसमें, आठ होता है इसमें, अट्ठारह होता है इसमें, बत्तीस होता है इसमें, उस तरह से आगे आप बढ़ सकते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट वन कि aavrt sarni में धातुएं किस ओर स्थित है। aavrt sarni में धातुएं किस ओर स्थित है, बताया गया ना आपको कि धातुएं हम लोगों ने बाईं ओर रखा है और अधातुएं को हम लोगों ने दाईं ओर रखा है। तो धातु पूछा है, धातु हम लोगों ने बाईं ओर रखा है। क्या होगा राइट आंसर? ऑप्शन ए, बाईं ओर को रखा गया। वर्ग एक के सभी तत्वों की संयोजकता कितनी होती है? वैलेंस इलेक्ट्रॉन, संयोजकता किसे कहते हैं? किसी भी जो तत्व के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन होता है उसी को कहा जाता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, या फिर इसको संयोजकता हिंदी में कहते हैं। तो देखिए अगर हम फर्स्ट वर्ग की बात करते हैं तो फर्स्ट वर्ग में देखा था कि हाइड्रोजन आता है, लिथियम आता है। तो चलो लिथियम को उठाते हैं। तो लिथियम में अगर हम देखें तो इस टोटल इसका इलेक्ट सॉरी एटॉमिक नंबर तीन होता है, तो तीन को अगर हम पूर्ण करेंगे तो दो होगा और एक होगा, यानी कि लास्ट में एक बचता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आगे बढ़ते हैं तो अगर हम देखें आ, सोडियम को ले लीजिए, सोडियम भी इसी के अंतर्गत आता है। सोडियम हो गया टोटल इलेवन, इलेवन इसका एटॉमिक नंबर। तो अगर हम इसको पूरा करेंगे तो दो, आठ और एक, लास्ट में देखिए एक बचता है। तो बस सिंपल सी भाषा में चलिए एक और लेते हैं, पोटेशियम लेते हैं। पोटेशियम आपका उन्नीस पे आता है, तो उन्नीस का आता है तो पहले दो आएगा, उसके बाद आठ भरेगा, फिर उसके बाद आठ भरेगा। अब देखिए दो आठ अट्ठारह, अठारह हो गया तो लास्ट में एक ही बच रहा है। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि वर्ग एक के सभी तत्वों की जो संयोजकता होती है वो एक ही होता है। क्लियर, समझ में आ गया? तो सही आंसर ऑप्शन ए को टिक करेंगे। किसी ब्लॉक के यानी कि किस ब्लॉक के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है? बताया गया था कि ट्रांजिशन जो एलिमेंट्स होते हैं डी ब्लॉक के तत्वों को कहते हैं, डी को टिक करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया। एक्टिनाइड्स और लैंथेनाइड्स तत्वों को किस ब्लॉक में रखा गया? एक्टिनाइड्स और लैंथेनाइड्स को, जो लैंथेनाइड होते हैं कितना से कितना, अंठावन से इकहत्तर तक, और ये जो होता है नब्बे से एक सौ तीन तक। तो ये इन सभी को कहाँ पे रखा गया? एफ ब्लॉक में रखा गया, ऑप्शन सी। अगला पॉइंट, निम्नलिखित में से कौन सा अक्रिय गैस एक रेडियो एक्टिव तत्व भी है? एक रेडियो एक्टिव तत्व भी है, कौन सा है? रेडॉन। रेडॉन एक रेडियो एक्टिव तत्व भी है और ये वायुमंडल में नहीं पाया जाता, ये इसे आप याद रखेंगे। रेडॉन एक प्रकार का निष्क्रिय गैस भी है। अधातुओं में से एकमात्र अधातु जो कि द्रव अवस्था में होता है, ध्यान रखिएगा अधातु पूछा जा रहा है, नॉन मेटल पूछा जा रहा है कि जो लिक्विड फॉर्म में होता है, और वो कौन सा है? ब्रोमीन। अगर आपने गलती से भी पारा को टिक किया तो आपने बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी, ये आपका धातु होता है। कमरे के तापक्रम पर पाया जाने वाला लिक्विड एकमात्र जो हाँ, मेटल होता है वो है पारा, जबकि नॉन मेटल की बात करें तो ब्रोमीन, यानी कि अधातु की बात करें तो ब्रोमीन, राइट। अगला पॉइंट्स, aavrt sarni के एक ही वर्ग के तत्वों की संयोजी इलेक्ट्रॉन और संयोजकता क्या होगी? aavrt sarni के एक ही वर्ग के तत्वों की संयोजी इलेक्ट्रॉन और संयोजकता क्या होगी?
तो अगर हम लोग फर्स्ट कॉलम की ही बात करें तो इसमें क्या होगा, फर्स्ट कॉलम में अगर हम लोग लिथियम ले लें, सोडियम ले लें, पोटेशियम ले लें, तो इसमें क्या होगा कि संयोजी इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन की संख्या भी समान होगा और संयोजकता भी समान होगा। तो राइट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन ए समान होती है। चाहे आप किसी भी aavrt sarni के किसी भी वर्ग को उठा लीजिए, सेम कंडीशन होगा, ऑप्शन ए समान होती है। ठीक है, नेक्स्ट वन देखिए, aavrt sarni के अंतिम वर्ग यानी कि वर्ग 18 के तत्वों के बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है। तो कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं बचता है, पूरा पूरा पूर्ण होता है। पूरा पूरा पूर्ण का मतलब लास्ट में 8 आपका पूरा तरह से पूरा हो जाता है। यहाँ पे राइट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन डी। ठीक है, पूरी तरह से पूर्ण हो जाता है, यहाँ पे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, कोई भी नहीं बचता है। आज की इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, aavrt sarni में बाएं से दाएं बढ़ने पर तत्वों की निम्नलिखित में से किसकी वृद्धि होती है, इसे आप याद रखेंगे। ठीक है, तो बाएं से दाएं अगर हम बढ़ते हैं तो यहाँ पे आयनन विभव भी बढ़ता है, अधात्विक गुण भी बढ़ता है। मैंने आपको बताया था कि अगर हम लोग बाएं से दाएं जाते हैं, क्योंकि इधर धातु है इधर अधातु है, तो अगर इधर हम बढ़ रहे हैं तो क्या होगा, अधात्विक गुण बढ़ेगा, तो अधात्विक गुण भी बढ़ रहा है। विद्युत ऋणात्मकता ऊपर हमने देखा था कि विद्युत ऋणात्मकता बढ़ता है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, उपरोक्त सभी बढ़ता है, सभी बढ़ता है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। तो देखिए यहाँ पे 45 MCQ मैंने आपको जो बताया, अगर आप इन सभी को अच्छे तरीके से याद रखते हैं और preodic table को समझ जाते हैं, piriodic table समझने के लिए मैंने आपको दो वीडियो पहले से बना रखा, आप उसको देख सकते हैं, अच्छे तरीके से बेटर अंडरस्टैंडिंग आपको हो जाएगी piriodic table के बारे में। और अगर आपको पहले से जानकारी है तो आप इस वीडियो को देख लिए होंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी और आप इन सभी क्वेश्चंस को डायरेक्ट याद रखिए, एग्जाम्स में आपको डायरेक्ट टच होगा, बस आप अच्छे तरीके से समझ कर क्वेश्चंस को करिए। ठीक है, तो बस आज के इस Video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर सेट रखें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.